असलाम लेकुम एन वेलकम बैक टू मार चैनल आज मैं बनाऊंगी एग्लिस ओरेंज केक और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्रीट सब्सक्राइब कर दीजिए यहां पर मैंने बोल में ली हुई है दो टेबल स्पून दही और अब मैं इसमें डाल रही हूँ कौटर कप ऑईल ऑईल डालने के बाद मैं दही को अच्छी से मिक्स कर दूंगी और अब मैं इसमें डाल रही हूँ टू टेबल स्पून चीनी आप चाहें तो चीनी अपनी मर्जी के हिसाब से ज्यादा या कम कर सकते हैं चीनी डालने के बाद आप मैं इसको दुबारा से मिट्स कर दूँगी एक टी स्पून ओरेंज का चिलका डालेंगे चॉप किया हुआ आप जाहें तो इसको कदू कश करकी भी डाल सकते हैं एक कप इसमें जाएगा मैदा हाफ टी स्पून जाएगा बेकिंग सोडा या मीठा सोडा और एक टी स्पून बेकिंग पाउडर हाफ कप इसमें जाएगा फ्रेश ओरेंज जूस फ्रेश जूस आप गर में ही बनाईएगा और हम इसमें डाल रही हूँ दूद दूद आप कमी रखिएगा बस पैटर को पत्ला रखने के लिए इसकी कंसिस्टेंसे भी आप देख लिए कि इतनी पत्ली होनी चाहिए इसे ज़्यादा नहीं और अब आखर में इसमें एक से दो चुटकी औरेंज फूड कलर जाएगा और आप चाहें तो जड़े का रंग भी यूज कर सकते हैं रिप्लेस्मेंट के तौर पे तो पूड क करने के बाद अब मैं इसको बेक करूंगी पतीला मैंने मीडियम फ्रेम पे पहले ही प्रीइट कर लिया था यहां पर मैं इस बेटर को ग्रीस किये हुए पैन में डाल रही हूं पैन को मैंने अल्रेडी ग्रीस करके नीचे बटर पेपर रख दिया था इसको लो टू मीडियम फ्रेम पे बेक करेंगे और तीस मिनट बाद आप इसको चेक करते रहेगा कि यह बन गया है कि नहीं और जब बन जाया तो निकाल दें यहां पर यह बेक हो चुका है तो आप देखें इसका कितना अच्छा कलर आया है औरेंज सा और यह बहुत मजी का बना था आप भी ज़रूर ट्राय कीजिए गाइस रेसिपी को कि कि आप आप लुट करते दो आप दो आप बहुत मजी कि अवरूर टार टावरूर टावरूर टावर दुट करते दो दो कि अबधा हैं इसका कThis झाल झाल